अस्तालाम आलेकुम फ्रेंड्स, वाकम टो माँ चानल, लोलेवू शोविस में मैं आपको खुशामदीर कहती हूँ अभाण ये चानल, लोले वादारा, आधोल वादारा, आ हरारवी तेरे थे वाद सजिताओए ओढ़ोण वादारा, हरारवी तेरे थे बड़ा सौड़ा सजिताओं दोस्तों फीजा अली और जिशान डोकरी के बारे में काफी बाते की जाती हैं और उनकी रिलेशन के क्या हकीकत है मैं बताऊंगी इस वीडियो में लेकिन इससे पहले जरूरी है कि अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया और साथ ये आजकल ये सोशल मीडिया पर गाफी अपडेट रहती है चुंकि फीजा अली की तलाग हो चुकी है तो लोगों की कोशिश होती है कि तलाग क्याफत अरतों को ये शोबिस की कवारी औरतों को किसी ना किसी अक्टर के साथ या किसी ना किसी साले बिर्डिस के साथ जोड़ते रहें इसी तरहां से फिजा अली और जिशान रोकडी के साथ हुआ खरी लोगों नो ते ये कबर भी आम गर दी कि जिशान रोकडी और फिजा अली ने निकाह कर लिया है लेकिन दोस्तों ऐसा कुछ भी नहीं है इस रिष्टे की हकीकत क्या है मैं आपको बताती हूँ एक मटबा एक शो में जिसको फिजा अली होस्ट कर रही थी उसमें आये जिशान रोकडी और साथ में उनके वाले तब फिजा अली ने उनसे मखातिब होते हुए उनसे कहा भाई जिशान तो सब लोगों को ये वाजिया हो गया कि जिशान रोकडी और फिजा अली की दरमयान इस तरहां का कोई रिष्टा नहीं है तो आपको भी ये वाजिया हो गया होगा कि फिजा अली और जिशान रोकडी का कोई निकार नहीं हुआ मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको वीडियो पसंद आई होगी अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा मिलते हैं अगरे किसी अच्छी वीडियो के साथ तब तक के लिए अला हाफिज